हेलो बच्चों, मुझे खुशी है कि आज आप सभी यहाँ आए। खेतों में जाने से पहले किसी का कोई सवाल है?
आपका गाँव पूरी तरह से कीटनाशक मुक्त होने के लिए चर्चा में था इसका क्या मतलब है?
हम्म, मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। कीटनाशक रसायन वे होते हैं जो किसी भी कीट को रोकने, नष्ट करने, हटाने या कम करने के उद्देश्य से छिड़के जाते हैं। वर्ष 2019-2020 के दौरान इसकी खपत साठ मीट्रिक टन थी। लेकिन ये किसानों के लिए सही नहीं। कीटनाशकों के संपर्क में आने से चक्कर आना, मतली होना और किसानों की मृत्यु भी हो सकती है। कीटनाशक हमारी जैव विविधता को भी नष्ट कर देते हैं। वे मिट्टी और भूजल में रिसते हैं, जो पीने के पानी को समाप्त कर सकते हैं। कीटनाशक स्प्रे हवा को प्रदूषित करता है। हमारे खाद्य पदार्थों में भी बहुत खतरनाक कीटनाशक पाए गए हैं, चाहे वो मांस और मछली हो या तेल, नट और कई फल और सब्जियाँ हों। लंबे समय तक ऐसे खाद्य पदार्थों का सेवन हमारी हृदय प्रणाली, यकृत, गुर्दे और प्रजनन प्रणाली को प्रभावित कर सकता है। ये सेल्यूलर और डीएनए को नुकसान पहुंचाता है और इम्यून सिस्टम को कमजोर करता है। इससे कैंसर होने का भी खतरा है। WHO ने वर्ष 2019 में कहा कि आपकी उम्र के बच्चों को कीटनाशकों के प्रभाव से अधिक खतरा है। क्या ये सब आपको सही लगता है?
नहीं।
क्या इन सब की वजह से आपने कीटनाशकों का इस्तेमाल बंद कर दिया है? क्या हम कीटनाशकों के बिना फसल उगा सकते हैं?
निश्चित रूप से। सदियों से हमने रासायनिक कीटनाशक का उपयोग किए बिना खेती की है। केवल पिछले चार या पाँच दशकों में किसानों ने रासायनिक कीटनाशकों का उपयोग कृषि उत्पादन को बढ़ाने और संग्रहित करने के लिए शुरू किया है। अब लोग कीटनाशकों के हानिकारक प्रभावों से अवगत हैं और अन्य विकल्प तलाश रहे हैं। इसलिए नॉन पेस्टिसाइडल मैनेजमेंट या NPM को बहुत सराहा जा रहा है। ये उच्च लागत वाली उच्च निविष्ट कृषि के लिए एक स्थायी विकल्प के रूप में तेजी से स्वीकारा जा रहा है। कीट और खरपतवार के रूप में जाने जाने वाले कीड़े और पौधे हमारे प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र का हिस्सा हैं। ये तभी उपद्रव बन जाते हैं जब पारिस्थितिकी तंत्र में असंतुलन होता है और उनकी तादाद बढ़ जाती है।
कीटों और बीमारियों से होने वाले नुकसान को रोकने के लिए NPM फसलों की अंदरूनी क्षमता को संतुलित करने और मजबूत बनाने का प्रयास करता है। इन उपायों को अपनाने से खेत की प्राकृतिक सुरक्षा बढ़ाने में मदद हो सकती है। लाभकारी कीड़ों के लिए सुरक्षित आवास बनाए रखना, मिट्टी की उर्वरता बढ़ाना, अंतर फसल और मिश्रित फसल, बढ़ती कीट प्रतिरोधी किस्में और फसलों का नियमित आवर्तन। NPM दृष्टिकोण अपनाने वाले किसान खेती की लागत को कम करने और अपने उत्पादों के लिए बेहतर मूल्य प्राप्त करने में सक्षम हैं। NPM का लक्ष्य कीटनाशक मुक्त खेतों से कीटनाशक मुक्त पौष्टिक भोजन लाना है। भंडारण, प्रसंस्करण, पैकिंग और परिवहन के दौरान रासायनिक मुक्त सुरक्षित तरीके अपनाए जाते हैं। भोजन सुरक्षित, स्वच्छ, शुद्ध और पौष्टिक होना चाहिए ताकि हम अपने जीवन को सर्वोत्तम तरीके से जी सकें। NPM के लाभों को समझने के बाद हम अपने गांव के खेतों में कीटनाशकों को दूर करने के लिए इस वैकल्पिक पद्धति का अभ्यास कर सकते हैं। इस जानकारी को अपने माता-पिता के साथ घर पर साझा करें और सुझाव दें कि वे उन किसानों से राशन लेने की कोशिश करें जो पर्यावरण के अनुकूल खेती के तरीके अपनाते हैं। उन्हें बताएं कि दुकानों, बाजारों और सुपरमार्केट से कीटनाशक मुक्त सामग्री सभी के बजट के अंदर है। तो क्या आप सभी अपने और पर्यावरण के स्वास्थ्य के लिए सही चयन करेंगे?
हाँ, करेंगे।